Hello everyone, welcome to Adda247। स्वागत है आप सभी का। आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर जानने वाले हैं कि why CUET is important. CUET हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, हमें क्यों सीयूईटी एग्जाम देना चाहिए, है ना। तो बेसिकली आजकल क्या है कि बच्चे ज़्यादा जागरूक हो चुके हैं सीयूईटी को लेकर। पहले ऐसा नहीं था, पहले बहुत कम सीट्स भी होते थे और बहुत कम लोग इसके बारे में जानते थे और बहुत कम, दो तीन साल पहले की अगर हम बात करते हैं तो उतना ज़्यादा जागरूकता जो था वो इस एग्जाम को लेकर नहीं था। लेकिन अब जो है वो विद्यार्थी बहुत ज़्यादा इस एग्जाम के बारे में जान रहे हैं। और अगर हम बात करते हैं तो इस एग्जामिनेशन के अंदर में जो एप्लीकेंट होते हैं वो काफ़ी बड़े नंबर पर एग्जामिनेशन जो है वो कराया जाता है सीयूईटी का। अगर आप नीट जेई का एग्जाम अगर आप देखते हो तो लगभग विद्यार्थी जो है अब जो है, जैसे कि नीट के लिए विद्यार्थी जागरूक है, जैसे जेई के लिए विद्यार्थी को पता है कि हाँ ये करेंगे तो हमारा फ्यूचर ये रहने वाला है, उसी प्रकार से सीयूईटी के लिए भी विद्यार्थी अब इस प्रकार से सोच रहे हैं कि अगर मैं सीयूईटी के थ्रू अपनी पढ़ाई करता हूँ, अपनी ग्रेजुएशन, अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन करता हूँ तो कहीं ना कहीं मेरी फ्यूचर जो है वो सिक्योर है और कहीं ना कहीं फ्यूचर के अंदर जो है वो हमारे लिए ज़्यादा बेनिफिट हमारे मिलने वाला है। तो क्यों सीयूईटी इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर बन रहा है? आप सभी को पता है कि हमारे देश के अंदर में जो यूनिवर्सिटी है वो बहुत सारे हैं, बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं और बच्चे जो हैं वो उनका एक सपना होता है जो कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी के अंदर में एडमिशन जो है वो मेरा हो जाए, जैसे या फिर दिल्ली का यूनिवर्सिटी हो, चाहे वो बीएचयू हो, जेएनयू हो, बहुत सारे ऐसे यूनिवर्सिटी हैं जो कि बहुत अच्छे स्टैंडर्ड लेवल पर जो है वो है हमारे देश के अंदर में। और वहाँ पर विद्यार्थी चाहते हैं कि मेरा एडमिशन जो है मैं अपना ग्रेजुएशन, मैं अपना पोस्ट ग्रेजुएशन वहाँ से करूँ। तो why it is important, why CUET is important, तो बेसिकली उसके बारे में ये वीडियो आपकी पूरी रहने वाली है। इस वीडियो को पूरा अच्छे से देखना और समझना इस बारे में। कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जिसके वजह से सीयूईटी हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनते हैं और आप सभी विद्यार्थी, जितने भी हमारे विद्यार्थी हैं जो ट्वेल्थ पास करते हैं या फिर जो ग्रेजुएशन करने के बाद पीजी के लिए हमारे लिए अप्लाई करते हैं, तो यहाँ पर उन सभी के लिए सीयूईटी इंपॉर्टेंट है और आप सभी को सीयूईटी जरूर देना चाहिए। सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पर तो सबसे बड़ा पॉइंट जो है वो है सिंगल प्लेटफॉर्म और एडमिशन टू मल्टीपल यूनिवर्सिटीज। एक सिंगल प्लेटफॉर्म सीयूईटी है जहां पर जिस एग्जाम को आप देकर मल्टीपल यूनिवर्सिटी के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। अगर आप सीयूईटी का एग्जाम दे रहे हैं, चाहे वो यूजी का हो चाहे वो पीजी का हो, इस एग्जाम को देने के बाद आपका स्कोर कार्ड आता है, है ना, आपकी मेरिट बनती है। आपके अगर अच्छे नंबर हैं, आपके अगर अच्छे मेरिट बनकर आए हैं तो आप जो है वो एलिजिबल हो जाते हैं मल्टीपल यूनिवर्सिटी में एडमिशन के लिए। और जहां तक विद्यार्थियों का जो एक सपना होता है एक ड्रीम कॉलेज तक पहुंचने का, वो होता है सेंट्रल यूनिवर्सिटी का, कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी में हमें जाना है, है ना, क्योंकि यहाँ पर के फायदे जो है वो थोड़े से अलग होते हैं। सरकार भी बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट जो है वो करती है इस यूनिवर्सिटीज़ के अंदर में, बहुत सारे फैसिलिटीज़ जो है वो विद्यार्थी के लिए दिया जाता है। पढ़ाई के साथ साथ सिर्फ पढ़ाई नहीं होती, पढ़ाई तो बहुत ही अच्छी होती है, लेकिन पढ़ाई के साथ साथ और भी चीज़ें हैं जो जो कि यहाँ पर कराया जाता है। चाहे वो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ आप अगर काउंट करोगे तो बहुत ही अच्छे तरीके से, चाहे वो सिंगिंग, डांसिंग, गेम्स, जितने भी हमारे अलग अलग तरीके के होते हैं, है ना, तो वो सारे एक्टिविटीज भी आपके कराए जाते हैं और विद्यार्थियों के लिए एक प्रॉपर एनवायरनमेंट एनवायरनमेंट जो है वो क्रिएट वहां पर किया जाता है कि एक बच्चा अगर उस जगह पढ़ने के लिए आया है तो वो हर तरीके से अपने डेवलपमेंट को करके वहां से जाएगा। ना सिर्फ एकेडमिक्स, ना सिर्फ उसकी पढ़ाई है, पढ़ाई के अलावा उसका ओवरऑल पर्सनैलिटी डेवलपमेंट जो है वो वहां पर आपका होता है। तो ये सारी यूनिवर्सिटी जो है वो आपके पार्टिसिपेट करते हैं और एक बार सीयूटी एग्जाम अगर आपने दे दिया तो एग्जाम देने के बाद जो आपके पास स्कोर कार्ड होता है वो सबसे बड़ा एक पास आपके लिए बन जाता है कि आप जाकर यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। अपने नंबर्स को दिखाकर, अपने मार्कशीट को दिखाकर, अपने स्कोर कार्ड को दिखाकर अपना एडमिशन जो है वो इन यूनिवर्सिटी में आप ले सकते हो। अब यहाँ पर हमारे सेंट्रल भी हैं, हमारे स्टेट भी हैं और डीम्ड यूनिवर्सिटी भी आपके होते हैं और बहुत सारे आप प्राइवेट यूनिवर्सिटी भी हैं जो कि पार्टिसिपेट करते हैं सीयूटी एग्जामिनेशन के अंदर में। तो फायदा यही है, सिंगल फायदा है। और मैं कहूंगा कि जितने विद्यार्थी एकेडमिक्स के लिए तैयारी करते हैं, प्रिपेयर करते हैं कि भैया उनको बीए करना है, बीएससी करना है, बीकॉम करना है, बहुत सारे हैं, है ना, एमबीए करने हैं, post graduate and bachelor degree सब कुछ करना है, तो उनको सीयूटी तो जरूर देना चाहिए, मस्ट है। अगर आप चाहते हो तो एक बार जरूर से जरूर ट्राई करो, जरूर से जरूर इस एग्जाम को दो, क्योंकि लाखों विद्यार्थी, है ना, 12 लाख, 14 लाख, 15 लाख विद्यार्थी जो हैं वो हर साल इस एग्जाम को दे रहे हैं। और अगर इतने बड़े पैमाने पर, इतने बड़े नंबर्स में अगर विद्यार्थी दे रहे हैं, इसका मतलब है कि दिस इज इंपॉर्टेंट, और ये इंपॉर्टेंट है तो फिर आपको वही करनी चाहिए। तो आप सभी लोग देते हैं। उसके बाद दूसरी चीज मैं बोलूंगा यहाँ पर कि this is a pathway to the competitive examinations. आपको पता है कि हमारे देश के अंदर में सरकारी नौकरी जो है वो इसका एक अलग ही मायना, उसका एक अलग ही महत्व, इंपॉर्टेंस जो है वो हमारे समाज के अंदर में है। और एक भारतीय समाज जो है वो हमारा इंडियन सोसाइटी जो है वो अगर देखें तो एवरेज मिडिल क्लास लोगों से ज्यादा भरा हुआ है। Higher class, higher income groups के लोग तो हैं ही हमारे देश के अंदर में, लेकिन अगर हम मिडिल क्लास की बात करते हैं तो वो बड़े पैमाने पर मिडिल क्लास ग्रुप्स जो है वो हमारे देश के अंदर मौजूद है और वो बहुत लाखों में लाखों में फीस जो है वो हर सेमेस्टर वो नहीं भर सकते हैं, हर साल नहीं भर सकते हैं। और यहां पर अगर आप जाओगे इसके थ्रू, सीयूटी के थ्रू जाते हो, तो आपको उतनी ज्यादा लाखों फीस, जितने मतलब जो प्राइवेट यूनिवर्सिटी है वहां पर आपकी फीस अगर देखोगे तो लैक्स में होते हैं, लैक्स पर एनम के हिसाब से, सेमेस्टर के हिसाब से। लेकिन यहां पर ऐसा नहीं होता है, एटलीस्ट उसके कंपैरिजन में ये अफोर्डेबल होता है, ठीक है। दूसरा, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की हमने बात की। आपको पता है कि हमारे देश के अंदर में सरकारी नौकरी के लिए एसएससी का आपका प्लेटफॉर्म है, है ना, रेलवे के लिए है, बैंकिंग के लिए है, सब कुछ एग्जाम आपका कराया जाता है। जब आप सीयूटी की तैयारी करते हो तो आप, हमने कहा कि यहाँ पर एक बेस जो है वो आपका बनता है, एक फाउंडेशन जो है वो उस एग्जामिनेशन के लिए आपका बन जाता है। अगर आप सीयूटी की तैयारी आपने कर लिया है तो एक फाउंडेशन बन जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको लॉजिकल रीजनिंग भी पढ़ना है, यहाँ पर आपको इंग्लिश लैंग्वेज भी पढ़ना है, यहाँ पर आपको जीके जीएस का पोर्शन भी पढ़ना है और यहाँ पर आपको करंट अफेयर्स भी पढ़ना है, क्योंकि एग्जामिनेशन के अंदर में कॉमन रखा गया जनरल पेपर जो आपका होता है, जनरल टेस्ट सेक्शन के अंदर में आपका ये सारे सब्जेक्ट आपके दिए गए। और अगर आपने सीयूटी की एग्जाम दी है, सीरियसली दिया है, अच्छे तरीके से पढ़ कर दिया है, तो आपके लिए एक रास्ता खुलता है, एक फाउंडेशन यहाँ पर तैयार होता है कि अगर आगे चलकर आपने किसी भी सरकारी नौकरी की तैयारी करी है करनी है अगर आपको, तो वहां पर आपके लिए एक फाउंडेशन बना रहेगा और आपके माइंड में ये अंडरस्टैंडिंग रहेगी कि अच्छा ठीक है, अब जो हमें तैयारी करनी है वो लॉजिकल रीजनिंग इस तरीके से पढ़ना है, ये सब टॉपिक्स इसमें आते हैं। इंग्लिश लैंग्वेज कंप्रीहेंशन के अंदर में ये सारे टॉपिक्स हमारे आते हैं। जीके जीएस का पोर्शन हमारा ये दिया गया और करंट अफेयर्स जो हमें पढ़ना होता है ये सब दिया गया है, क्योंकि आपने एक बार सीयूटी की तैयारी में आपने उन चीजों को देख रखा है। तो दिस इज अ गेटवे जहां पर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी एक फाउंडेशन जो है वो आप यहां पर बना लेते हैं। अगर आप सीयूटी एग्जाम की तैयारी में एक बार करते हैं और इसको क्लियर भी करते हैं तो आपके लिए बहुत ही बेस्ट है, मतलब बेस्ट, क्योंकि जब जब क्लियर आपने कर लिया और अगर आपने एक किसी सेंट्रल यूनिवर्सिटी के अंदर में एडमिशन भी ले लिया तो वहां पर जो पढ़ाई कराई जाएगी, अगर आपने, आप मान लो आर्ट्स से कर रहे हो, किसी आर्ट्स सब्जेक्ट से कर रहे हो और आप आगे चलकर सरकारी नौकरी की तैयारी करने वाले हो, तो वहां पर जो सब्जेक्ट की पढ़ाई होगी, चाहे वो हिस्ट्री का हो, चाहे वो ज्योग्राफी का हो, चाहे वो पॉलिटिकल साइंस का हो, any subject, any subject science का हो, पढ़ाई जो होती है वो टॉप नॉच की होती है, टॉप लेवल की पढ़ाई जो है वहां पर कराई जाती है। इसीलिए सीयूटी एग्जाम इज इंपॉर्टेंट, आप सभी को जरूर देना चाहिए। और सिर्फ देना नहीं चाहिए, आपके मन माइंड में यह भी होना चाहिए कि अगर मैं दे रहा हूं तो इसको क्लियर भी करूंगा या करूंगी। इतनी मेहनत करनी है कि, और अड्डा 247 आपको पता है कि अड्डा 247 सीयूटी की तैयारी जो है वो जबरदस्त तरीके से करवाता है, ठीक है। तो ये जो है सपोर्टिव है, अफोर्डेबल है, this provides a gateway and pathway for the competitive examination, एक फाउंडेशन आपका बनाता है। And this is only one examination, एक सिंगल एग्जाम ऐसा है जो जो हमारे देश के अंदर में बहुत सारी यूनिवर्सिटी हैं। अगर आप देखोगे सब मिलाकर तो ढाई सौ से ज्यादा यूनिवर्सिटी जो है वो आपके हैं, और उन सभी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के लिए सिंगल प्लेटफॉर्म है सीयूईटी का, जहां पर एग्जाम देकर आप अपनी जो एक रास्ता है, है ना, वहां पर वहां तक जाने के लिए वो आप निकाल सकते हो। और कल को अगर आप कहोगे ना कि मैंने अपना ग्रेजुएशन, मैंने अपना पोस्ट ग्रेजुएशन दिल्ली यूनिवर्सिटी से किया है, बीएचयू से किया है, जेएनयू से किया है, तो आपका एक वेटेज फील होता है समाज के अंदर में, रिलेटिव्स के सामने। और खासकर अगर हम बात करें यहां पर रिलेटिव की, तो उनके सामने, समाज के सामने, या आगे चलकर किसी भी जॉब के लिए इंटरव्यूज के लिए जाओगे, आपका शादी विवाह होगा। बेसिकली अगर हम बात करें यहाँ पर तो शादी विवाह में भी लोग जो है वो बायोडाटा देखते हैं कि भैया कहाँ से पढ़ा लिखा ये इंसान है, तो वहां पर एक बहुत बड़ा वेटेज फील होता है कि अच्छा इसने पढ़ाई जो करी है ये इस संस्थान से की है जो कि हमारे भारत के सर्वोच्च संस्थान में से आता है। तो so you must give CUET examination, और इस एग्जाम को पास कर कर, क्लियर कर कर अच्छे नंबर से आप सेंट्रल यूनिवर्सिटी में जाकर एडमिशन लीजिए और अपनी पढ़ाई कीजिए, ठीक है। इसीलिए ये बेटा यहां पर हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है। और अगर मैं आपको बताऊं तो यहां पर देखो एक लिस्ट दिया गया है, अगर आप देखोगे तो यहां पर ये सारे यूनिवर्सिटी हैं जो कि आपके पार्टिसिपेट करते हैं, ये सारे सेंट्रल हैं जितने आप देख रहे हो, है ना, चाहे वो बाबा साहेब भीमराव हो, ठीक है, बनारस हिंदू हो, ठीक है, सेंट्रल संस्कृत यूनिवर्सिटी हो, इलाहाबाद का हो, आंध्र प्रदेश का हो, हरियाणा का हो, झारखंड का हो, कर्नाटक का हो, कश्मीर का हो, केरला का हो, पंजाब का हो, राजस्थान का हो, बिहार का हो, हर जगह आपके जो यूनिवर्सिटी मौजूद हैं सबका एक महत्व, सबका एक मायना जो है वो बना हुआ है। और इस महत्वपूर्ण और ये एक बड़ा वेटेज, एक बड़ा इंपॉर्टेंस रखने वाले सारे जगह जो है हमारी यूनिवर्सिटी जो है, अगर आपने वहां से कर ली अपनी पढ़ाई तो एक आप अच्छे अलग भीड़ से अलग दिखते हो।
जो जो विद्यार्थी मान लो एनटीए आपका पेपर कराता है, है ना, ये जो पेपर कराता है वो एनटीए के द्वारा कराया जाता है और एनटीए आपका नीट और जेई का भी करवाता है। तो जो विद्यार्थी, आप ये सोचिए कि जो विद्यार्थी नीट जेई की तैयारी में लगता है, उसको क्लियर करता है, है ना, एक अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज से, एक अच्छा मेडिकल कॉलेज से उसने अपनी पढ़ाई करी, सब कुछ करी, तो उसका एक अलग वेटेज है, उसका अलग पहचान होता है, है ना, लोग उसकी वैल्यू करते हैं। उसी प्रकार से जो हमारे इनको छोड़कर, मेडिकल और इंजीनियरिंग को छोड़कर जो हमारे सब्जेक्ट्स हैं, आर्ट्स के, कॉमर्स के, साइंस के, सब कुछ, तो वो विद्यार्थी के लिए अगर वो इज्जत, अगर वो वेटेज आप चाहते हो तो आपके लिए क्या है, CUET एग्जामिनेशन, चाहे वो यूजी का हो चाहे वो पीजी का हो। तो सिर्फ एकमात्र रास्ता है अपनी इज्जत को बचाने का, अपनी इज्जत को बढ़ाने का और एक अच्छी पढ़ाई कर कर आगे चलकर अपना एक इंपॉर्टेंस बनाने का, वो CUET एग्जामिनेशन है। अगर आप नीट और जेई की तैयारी नहीं कर रहे हो तो फिर आपके लिए क्या बचता है, CUET एग्जामिनेशन। इस एग्जाम के लिए आप तैयारी करो, फर्स्ट क्लास बढ़िया तरीके से तैयारी करो और आगे चलकर अपनी जो जिंदगी है, अपनी जो एक सफर है, एक अच्छा बनाओ। लोग आपकी इज्जत करेंगे, लोग आपको इंपॉर्टेंस देंगे हर जगह, चाहे वो आप आगे चलकर किसी ऑफिस में काम कर रहे हो प्राइवेट, या फिर सरकारी ऑफिस में जा रहे हो, या फिर दोस्तों के बीच, लोगों के बीच, रिश्तेदार, समाज के बीच, हर जगह फुल इज्जत है। ठीक है, तो आप सभी लोग सीयूईटी की तैयारी अच्छे से करिए। अड्डा 247 हमेशा आपके साथ बना रहा है सीयूईटी की जबरदस्त तैयारी, है ना, और बहुत ही अच्छी तैयारी जो है वो इंडिया के अंदर में अड्डा 247 आप सभी को करवाता है। तो आप सभी लोग जरूर कमेंट सेक्शन में आ, कमेंट करिएगा कि आपने कब सोचा कि आपको CUET PG का एग्जामिनेशन या यूजी का एग्जामिनेशन देना है। तो सीयूईटी के बारे में आपके अंदर जो ख्याल आया वो कैसे आया, किसी दोस्त ने बताया, किसी रिलेटिव ने बताया, या खुद अपने लेवल पर आपने उस बात को सोचा किया, तो कमेंट में जरूर मेंशन करिएगा। मैं जानना चाहूंगा आप सभी का और आपके कमेंट को लाइक आकर करूंगा, जितने भी विद्यार्थी लोग आप लोग कमेंट करोगे। ठीक है, तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। लग जाओ सीयूईटी के लिए, और अगर आप चाहते हो कि एक अच्छे यूनिवर्सिटी से हमारा पढ़ाई हो, this is the only way that you can do CUET examination. ठीक है, चलिए धन्यवाद, जय हिंद।